Welcome to PW onlyias। दोस्तों, जब हम बात करते हैं ना छत्तीसगढ़ की, तो आप जानते होंगे रायपुर से थोड़ी दूरी के ऊपर आपको कांकेर नाम का रीजन एक देखने को मिलता है। अब हुआ ये कि हमारी जो बीएसएफ है और जो डिस्ट्रिक्ट फोर्सेस है उनको एक टिप मिला। टिप क्या मिला कि जो माओइस्ट लीडरशिप है ना, उनके कुछ लोग इस एरिया के अंदर प्रेजेंट हैं। जब हमारे जवानों को ये बात पता लगी तो उन्होंने फिर यहाँ पे एक ऑपरेशन प्लान किया एंड यहाँ पर इस ऑपरेशन के अंदर ऐसा देखा गया कि 29 माओइस्ट को मार गिराया गया। ऑन द अदर हैंड हमारे तीन जवान जो थे उनको इंजरीज आई हैं, बट अच्छी बात यह है कि वो बिल्कुल खतरे से बाहर है एंड ये बहुत ही एक सक्सेसफुल ऑपरेशन हमें देखने को मिला है। अगर हम बात करें तो सिक्योरिटी फोर्सेस के द्वारा 79 माओइस्ट को यहाँ पर मारा गया है, जो कि 2019 में जब 80 माओइस्ट को मारा गया था उसके बाद हाईएस्ट नंबर आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, डेट है आज की 17 अप्रैल 2024 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज डिस्कशन के अंदर। दोस्तों, पहली बात तो ये कि आप जानते होंगे हमारा जो प्रीलिम्स है लगभग अब दो महीने दूर है, राइट। एंड साथ ही साथ कल ही 16 अप्रैल को आप जानते होंगे यूपीएससी का फाइनल रिजल्ट भी आया है। अब आप सबने भी इस रिजल्ट को गो थ्रू किया होगा। अब देखिए, जो रिजल्ट वाली जो पीडीएफ है ना, this should act as a motivation for all of you कि कैसे अगले साल आपको भी इस लिस्ट के अंदर अपना नाम लेकर आना है, plus at the same time अपने पेरेंट्स को, अपनी फैमिली को, सबको आपको प्राउड फील करवाना है। तो उसके लिए ना आपको उतने एफर्ट्स भी डेफिनेटली करने चाहिए अगले आने वाले मंथ्स के लिए, चाहे वो प्रीलिम्स हो, चाहे मेंस हो, चाहे फिर जो फाइनल स्टेज होगा। कुछ एक कैंडिडेट्स डेफिनेटली ऐसे भी हैं देखो, जिनसे मेरी कल बात भी हुई, जो किसी कारणवश इस एग्जाम को थोड़ा सा मिस कर गए, फाइनल लिस्ट में उनका नाम नहीं आया। पर आपको देखो बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, आप इंडिया के टॉप वन परसेंट लोगों में ऑलरेडी हो, राइट। तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा अपना रेस्ट करनी है, थोड़ा सा अपने आप को वापस से री एनर्जाइज करना है। एंड क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि आने वाला प्रीलिम्स ज़्यादा दूर नहीं है, तो थोड़ा सा रिलैक्स करते हुए अपने एफर्ट्स को वापस से पिकअप करना है एंड कोशिश करनी है कि अच्छे से आगे की तैयारी करी जाए। स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला हमारा टॉपिक है the coral fort initiative and innovative solution to protect coral. देखो, साउथ फ्लोरिडा के कुछ रिसर्चर्स के द्वारा ना एक नई इनोवेटिव अप्रोच अपनाई गई है। देखो होता क्या है ना, अब आप कोरल्स के बारे में जानते होंगे। पहले चलो मैं एक काम करता हूँ, कोरल्स के बारे में थोड़ा समझा देता हूँ। कोरल देखो, जब एक इंडिविजुअल कोरल होता है इसको बोलते हैं हम पॉलिप, और आप जानते होंगे कि पॉलिप्स का और जूज़ैंथली का एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप देखने को मिलता है। सिम्बायोटिक मतलब जहां पर दोनों को एक दूसरे से कुछ ना कुछ फायदा होता है। फॉर एग्जाम्पल, जब हम बात करते हैं ना कोरल्स की, तो कोरल्स जूज़ैंथली को शेल्टर और प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। ऑन द अदर हैंड जो कोरल्स है उसको एनर्जी, उसको न्यूट्रिएंट्स जूज़ैंथली से मिलती हैं। तो यानी कि कोरल को जूज़ैंथली ने फायदा कर दिया, जूज़ैंथली को कोरल ने फायदा कर दिया। इस चीज को बोलते हैं सिम्बायोटिक रिलेशनशिप इनके बीच में देखने को मिलता है। और इसी तरह के जब बहुत सारे पॉलिप्स इकट्ठे देखने को मिलते हैं उसी को हम बोलते हैं कोरल कॉलोनी या फिर कोरल रीफ के नाम से हम जान सकते हैं। यहाँ पर आप नोटिस करोगे आ, कैल्शियम कार्बोनेट एक्सोस्केलेटन को सिक्रीट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर अच्छी बात यह होती है कि आपको बहुत सारी मरीन स्पीशीज यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। ऐसा बताया जाता है कि they are called as rain forest of the sea, क्योंकि यहाँ पर जिस तरह से रेन फॉरेस्ट के अंदर बहुत आपको अच्छी खासी बायोडाइवर्सिटी देखने को मिलती है, सिमिलर मैनर के अंदर हमें कोरल रीफ्स में भी सेम सिचुएशन देखने को मिल जाती है। पर टेम्परेचर बढ़ने से ओशन का बहुत सारे इनको इश्यूज फेस करने पड़ते हैं। आपने कोरल ब्लीचिंग का नाम भी सुना होगा, कई बार कोरल्स की डेथ भी हो जाती है। तो ये सारे कुछ ना कुछ इश्यूज होते हैं। पर अपने आप में कोरल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि कोस्ट लाइन को प्रोटेक्ट करते हैं, मान लो कुछ ओशन स्टॉर्म्स, फ्लड्स से, साथ साथ नर्सरीज की तरह काम करते हैं, मरीन वाइल्ड लाइफ के लिए ब्रीडिंग ग्राउंड की तरह एक्ट करते हैं, टूरिज्म के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस तरह से फूड फिशिंग के परस्पेक्टिव से, टूरिज्म रिक्रिएशन के परस्पेक्टिव से, इवन मेडिसिनल यूज भी इसके आपको देखने को मिलते हैं। कोस्टल प्रोटेक्शन जैसे मैंने आपको बताया एज अ बैरियर की तरह एक्ट कर जाते हैं। तो ये सारे अलग अलग बेनिफिट्स आपको देखने को डेफिनेटली मिलते ही हैं। पर जैसा मैंने आपको बताया, यहाँ पर हो रही है इनकी डिस्ट्रक्शन, यहाँ पर इनकी कोरल पॉपुलेशन कम हो रही है। तो हमने सोचा क्यों ना एक काम करें, लैब में इनको ग्रो किया जाए। बिल्कुल, अब लैब ग्रोन कोरल्स हमने स्टार्ट तो कर दिए, पर जो फिशेज वगैरह थी प्रेडेटरी फिशेस, उससे कहीं ना कहीं इनको काफी खतरा था। और ऐसा देखा गया कि जैसे पैरेट फिश जैसे जो प्रेडेटर्स होते हैं ना, इनकी वजह से क्या होता है, बहुत ही एक मैसिव थ्रेट देखने को मिलता है कोरल्स को। एंड कई बार जो इनके सर्वाइवल रेट्स हैं वो चालीस परसेंट से भी नीचे आ जाते हैं। अब ऐसे केस में क्या हुआ, जो रिसर्चर्स थे साउथ फ्लोरिडा के, जिनके आप नाम यहाँ पे पढ़ सकते हो, इन्होंने बनाया कोरल फोर्ट। अब आप बोलेंगे यार कोरल फोर्ट ये क्या चीज होती है? देखो आप लोगों ने ना इस तरह से ये अलग अलग ड्रिंक्स आपने पी होंगी, ठीक है ना, स्पेशली जैसे बबल टी हो गया, इस तरह की जो होती हैं, इस तरह की जो आप अलग अलग ड्रिंक्स पीते हो ना, जिसमें स्पेशली ये बड़े बड़े जो होते हैं, तो इनको बोलते हैं हम बोबा ड्रिंक्स के नाम से, ठीक है। मैं यहाँ लिख देता हूँ कौन से ड्रिंक्स, बोबा ड्रिंक्स के नाम से, ठीक है। अब ये जो स्ट्रॉस थी, इन्हीं स्ट्रॉस को यूज किया गया। कैसे यूज किया गया, जैसे ये देखो, ये स्ट्रॉ देख रहे हो, ये स्ट्रॉ है दरअसल में थोड़ी बड़ी वाली स्ट्रॉ है बस, बेसिकली ये स्ट्रॉस को यूज किया गया। अब यहाँ पर इसके अंदर, ये स्ट्रॉस के अंदर वाली जो चीज पड़ी ना यहाँ पे, यहाँ पर हमें कोरल देखने को मिलता है। अब एक तरह से आप नोटिस कर रहे हो, हमने एक केज बना दिया यहाँ पे ये स्ट्रॉस को यूज करके, समझे। तो इस तरह से हमने स्ट्रॉस को यूज किया, इस स्ट्रॉस को प्रोटेक्शन देने के लिए यूज किया फॉर द कोरल्स। अब क्योंकि ये प्रोटेक्शन मिल गई, अब ये जो आपकी पैरेट फिश जैसी प्रेडेटर्स थी, ये अब इस कोरल के ऊपर अटैक नहीं कर पाएगी और कोरल के जो आपके सर्वाइवल रेट्स थे स्टार्टिंग के अंदर, वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे। आपके दिमाग में एक चीज आएगी, सर ये जो ड्रिंक्स वगैरह के लिए हम जो स्ट्रॉज वगैरह यूज करते हैं, क्या इसका नेगेटिव इंपैक्ट आपके ओशन के ऊपर नहीं पड़ेगा? नहीं, पता है क्यों? क्योंकि हमने जो ड्रिंक्स का जो स्ट्रॉस को बनाया है ना, ये बायोडिग्रेडेबल मटेरियल से बनी है, तो अपने आप से बाद में हट जाएंगी, वहां से अपने आप से डिसॉल्व हो जाएंगी ओशन के अंदर।
हमें बस उसको स्टार्टिंग के अंदर कोरल को प्रोटेक्शन देना था, उस वजह से, पर्पस की वजह से बायोडिग्रेडेबल केज यानी कि कोरल फोर्ट को यहाँ पे बनाया गया था। तो इससे क्या होता है, आप नोटिस करोगे कि हमारा जो अगर कोई और तरीका हम अपनाएं इसको प्रोटेक्ट करने का, मेंटेन करने का कोरल का, वो काफ़ी इश्यूज थे उसके साथ, पर ये इनोवेटिव सोल्यूशन बहुत ज़्यादा मदद करने वाला है। I hope ये चीज़ें आप यहाँ पे समझ गए होंगे। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए, हमारा जो पटना सेंटर है वहां पर seventy first BPSC and UPSC 2025 का कोर्स स्टार्ट हो चुका है 15 अप्रैल से। स्टार्टिंग की जो 5 डेमो क्लासेस हैं वो बिल्कुल आप सभी के लिए फ्री हैं। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने लिंक भी दे दिया है, plus at the same time एक गूगल फॉर्म भी है जिसको आप फिल करके अगर आपको कुछ भी एडिशनल डिटेल्स आपको जाननी होती हैं वो सारी की सारी डिटेल्स आपको वहां पे मिल जाएंगी। फिर भी अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप हमें इस नंबर 9920613613 पे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो। एंड I am sure ये जो पर्टिकुलर आपका बैच है, आपकी इसकी क्लासेस आप डेफिनेटली अटेंड करिए एंड आप रियलाइज करोगे कैसे आपकी प्रिपरेशन को ये बहुत एक मैसिव बूस्ट देने वाला है। नेक्स्ट चलते हैं अगले टॉपिक तरफ, that is conflict in Sudan. देखो अगर आपने यूपीएससी का 2023 का Prelims देखा हो तो आपने जानते हो कि वहां पर भी हमने सूडान के ऊपर क्वेश्चन देखने को मिला। बिल्कुल सही बात है। देखो हुआ दरअसल में क्या है ना, जो सूडान का कॉन्फ्लिक्ट था, जहां पर एक साइड आपकी सूडान की आर्मी आर्म्ड फोर्सेस हैं and on the other hand आपकी जो, जो रेबल ग्रुप है, बेसिकली जो पैरामिलिट्री रैपिड सपोर्ट फोर्सेस हैं, इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट का एक साल कंप्लीट हो चुका है। समझे इस बात को? तो इतना लंबा ये कॉन्फ्लिक्ट चल गया है, ऐसा माना जा रहा है कि 14,000 से भी ज़्यादा लोग मारे जा चुके हैं इस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर एंड लगभग 80 लाख लोगों को यानी कि 8 मिलियन पीपल को अपना घर छोड़कर यहाँ पे भागना पड़ा है। तो थोड़ा सा सूडान के बारे में और हम डिस्कस कर लेते हैं। जब हम बात करते हैं नॉर्थ ईस्ट अफ्रीका की, तो यहाँ पे आपको सूडान देखने को मिल जाएगा, इसकी कैपिटल आपको खार्तूम देखने को मिल जाती है। थोड़ा सा मैं आपको ना एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, जैसे जब हम बात करते हैं ना ब्लू नाइल और वाइट नाइल की, जैसे आप जानते हो यहाँ पे आपको लेक विक्टोरिया देखने को मिलती है, यहाँ से आपकी इस तरह से वाइट नाइल जाती है नॉर्थवर्ड साइड, उसी तरह से आपको ब्लू नाइल आपको देखने को मिल जाएगी इथियोपिया से मूव करती करती ऊपर वाली साइड। तो जो यहाँ पर ये जो मिल रही है ना ब्लू नाइल और वाइट नाइल, फिर आगे जाके वो प्रॉपर नाइल रिवर बनती है and accordingly it goes on to Mediterranean Sea. तो ये जहाँ पर मिल रही हैं, ये मिलने का जो स्पॉट है, ये जो खार्तूम जगह है जो कि सूडान की कैपिटल सिटी है, उसके बिल्कुल पास में है। तो ये लोकेशन पर्सपेक्टिव से आपको बिल्कुल अच्छे से पता होना चाहिए। बाकी सूडान की अगर हम थोड़ा बॉर्डरिंग कंट्रीज की बात करें तो आप नोटिस कर पाओगे कि यहाँ पर आपको Central African Republic south west direction के अंदर, उसके अलावा चैड आपके वेस्ट डायरेक्शन के अंदर, इजिप्ट हो गया आपका, लीबिया हो गया, ठीक है ना, ये नॉर्थ वेस्ट और आपके नॉर्थ साइड पे देखने को मिल जाएगा। उसके साथ साथ एरिट्रिया, इथियोपिया, साउथ सूडान, ये कुछ इंपॉर्टेंट कंट्रीज इसको यहाँ पे बॉर्डर करती हैं। These are few things that you must know. And इस साइड के ऊपर क्या जाता है आपका, आपका रेड सी आपको देखने को मिल जाएगा।
नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले टॉपिक की तरफ, that is Hokkaido, Japan's garden of the gods is warming. थोड़ा समझते हैं कि मुद्दा क्या है। देखो, जब हम बात करते हैं ना जापान की, तो आप जानते होंगे कि जापान के अंदर आपको चार मेजर आइलैंड्स देखने को मिलते हैं। एक हो गया Hokkaido, Honshu, Shikoku and Kyushu, right. यहाँ पर आज जो हम बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं होकाइडो की। और होकाइडो, होकाइडो में भी एक इंपॉर्टेंट जगह है सपारो के नाम से, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको पहले तो लोकेशन पर्सपेक्टिव से जाननी चाहिए। अब हुआ पता क्या है, जैसे इंडिया की मीटरोलॉजिकल एजेंसी होती है, उसी तरह से जापान की जो मीटरोलॉजिकल एजेंसी है ना, उसने ये पाया है कि जो लोकेशन मैंने आपको बताई अभी सपारो, वहां पर जो मेन सिटी है जो कि आपके जापान का सेकंड लार्जेस्ट आइलैंड होकाइडो है, वहां पर 26 डिग्री टेम्परेचर यहाँ पर रिकॉर्ड हुआ है। अब एक्चुअल में सर इतना हैरान होने वाली क्या बात है, दिल्ली में तो 26 से रहता ही है, ठीक है ना। अरे दिल्ली में रहता है पर यहाँ नहीं रहता, होकाइडो जो आपका मैं बात कर रहा हूँ होकाइडो के अंदर, स्पेशली सपोरो के अंदर। ये ना एक्चुअली जो लोकेशन है ये आपकी यहाँ पे आइस के लिए, स्नो के लिए लोग ये देखने यहाँ पे जाते हैं, इसके लिए फेमस है। ऐसा इसको बोलते हैं, इसको गार्डन ऑफ द गॉड्स के नाम से भी जाना जाता है इस जगह को, ठीक है ना। यहाँ पर एक्चुअल में क्या है, जो जापान की इंडिजीनियस पॉपुलेशन है, जिसको हम नाम जानते हैं आइनस के नाम से या आइनू के नाम से, ये जापान की इंडिजीनियस पॉपुलेशन है। यहाँ पर ये लोग रहते हैं, हालांकि अब तो बहुत कम रहते हैं, पर ओवर द टाइम पहले बहुत टाइम ये रहे हुए हैं। तो एक्चुअली ये ठंडा इलाका काफ़ी ज़्यादा है होकाइडो की बारे में बात करें, पर अभी क्या देखने को मिला है, अभी यहाँ पे बहुत हैवी वार्मिंग हमें देखने को मिल जाएगी, एंड जिस वजह से इस दिन को एज अ समर डे की तरह घोषित कर दिया गया है, राइट। कुछ और पॉइंटर्स अगर हम देखें तो आप नोटिस कर पाओगे यहाँ पे जो एनुअल एवरेज टेम्परेचर रहता है वो 8 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है होकाइडो का, एंड साथ साथ एवरेज एनुअल प्रेसिपिटेशन आपकी 1150 mm आपको देखने को मिल जाएगी। और भी अगर हम रीजन्स की बात करें तो कोल्डेस्ट मंथ में माइनस नाइन डिग्री सेंटीग्रेड आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। हॉटेस्ट आपका 21 डिग्री तक जाता है, पर ये 26 डिग्री वगैरह होना ये अपने आप में बहुत ही कंसर्निंग सिचुएशन है। इसके पीछे जो कारण बताया जा रहा है that is urban heat island, जिसको हम यूएचआई के नाम से भी जानते हैं। देखो होता क्या है ना, जैसे फॉर एग्जांपल एक हम सिटी की अगर हम बात करें, मान लो ये वाला एरिया है पूरा सिटी का। अब सिटी के अंदर क्या होता है सर, सिटी के अंदर होते हैं कंक्रीट्स, जिसको हम कंक्रीटाइजेशन भी बोलते हैं। अब देखो ग्रीन प्लेसेस तो है नहीं, ग्रीन प्लेसेस तो पार्क वगैरह हमने सब तोड़ दिए, हटा दिए, उसकी जगह कंक्रीट का ही सब कुछ बना दिया। तो जब ये चीज़ें होती हैं ना, तो आसपास के रीजन, जैसे मान लो आप दूर कोई गांव था, उससे पाँच दस किलोमीटर दूर गांव था, और यहाँ पर शहर के अंदर पूरा ही कंक्रीट वगैरह सारा लगा हुआ है, अर्बन रेजिडेंशियल हो गया, कमर्शियल चीज़ें लगी हुई हैं। तो जब ये चीज़ें होती हैं ना, यहाँ पर जो टेम्परेचर रहता है वो आसपास के रीजन से 4-5 डिग्री ऊपर ही रहता है।
कि आसपास जो गांव था वहाँ टेम्परेचर ठीक था, पर यहाँ पर अर्बन एरियाज के अंदर इतने ज़्यादा कंक्रीट वगैरह है, इस वजह से टेम्परेचर बहुत बहुत यहाँ पे हमें हाई देखने को मिल जाएगा। इसी की चीज़ को बोलते हैं क्या, अर्बन हीट आइलैंड। और जो मैं बात कर रहा था आइनू पीपल की, वो क्या है, इंडिजिनस पीपल है होक्काइडो के। ऐसा माना जाता है कि 1800 के आसपास इनका नंबर जापानीज से भी ज़्यादा था, बट बाद में ओवर द टाइम क्या हुआ, मतलब ये हंटर गैदर पीपल थे, बट बाद में ओवर द टाइम क्या होता है, हमें नोटिस करने को मिलता है कि इनके ऊपर रेसिज्म देखने को मिलता है एंड जिस वजह से इनकी जो पॉपुलेशन है थोड़ी कम होती हुई देखने को मिल जाएगी। इनको इंडिजिनस पीपल ऑफ जापान का रिकॉग्नाइज किया गया था 2019 के अंदर। That is with regards to operation Meghdoot के बारे में। देखो दरअसल में क्या हुआ है, ऑपरेशन मेघदूत के 40 साल कंप्लीट हो चुके हैं। मैं थोड़ा सा ना आपको लोकेशन पर्सपेक्टिव समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर आप जानते हो, देखो वैसे तो देखो पूरा कश्मीर हमारा ही है, इसमें कोई डाउट की बात है ही नहीं, पर आप जानते हो कि ये वाला जो एरिया है अक्साई चीन, ये यहाँ पर चाइना के द्वारा क्लेम किया जाता है एंड इवन उनके ऑक्यूपेशन के अंदर ही है। उसी तरह से पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर भी पाकिस्तान के कंट्रोल के अंतर्गत अभी हमें देखने को मिलता है। यहाँ पर एक रीजन आपको देखने को मिलेगा जिसको बोलते हैं शक्सगाम वैली। शक्सगाम वैली की अगर हम बात करें तो ये वो वाला रीजन है जो कि पाकिस्तान ने चाइना को दे रखा था, पर है ये भारत का ही हिस्सा। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट लोकेशन आप समझिए, यहाँ पर जब मैं बात करता हूँ ना इस लोकेशन की, ये वाले की, यहाँ पर ये आपको सियाचिन ग्लेशियर देखने को मिल जाएगा। एंड यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट एक पॉइंट है N J nine eight four two, and यहाँ पर आपको इंदिरा कोल पॉइंट हो गया एंड काराकोरम पास आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये पूरा रीजन इंडिया का आपको देखने को मिलता है, ये सियाचिन ग्लेशियर आपका बन जाता है। अब हुआ क्या करता था पहले टाइम के ऊपर ना, ऐसा माना जाता था कि ये तो मतलब इंडिया का ही पार्ट है, नो डाउट अबाउट इट, पर यहाँ पर एक्चुअली इतनी तेज हवाएं चलती हैं, वेदर इतना ज़्यादा हार्श होता है कि वहाँ पर हमारे जो पर्सनल्स थे वो यहाँ पे प्रेजेंट नहीं थे, हमारे इंडियन आर्मी वहाँ प्रेजेंट नहीं थी। पर धीरे धीरे क्या हो गया, पाकिस्तान बहुत सारे अपने मैप्स वगैरह निकालने लग गया जहाँ पर वो कहने लग गया कि ये हमारा हिस्सा है। Plus at the same time जो माउंटेनिंग एक्सपीडिशंस थे, जो फॉरेनर्स आ रहे थे माउंटेनियर करने, तो उनको भी यहाँ पर अलाउ करने लग गया पाकिस्तान। तो भारत के हिस्से अंदर, अंदर पाकिस्तान ऐसे कैसे कर सकता है? तो पाकिस्तान कहीं ना कहीं ना अपना मिलिट्री एक्शन और ना बढ़ा ले यहाँ पे। तो इंडिया ने कोशिश की कि भाई ये जो इसका क्लेम है ना, जो पाकिस्तान करने की कोशिश कर रहा है, ये बिल्कुल गलत क्लेम है। तो इंडिया ने बिल्कुल इसको खत्म करने की कोशिश करी। कैसे? हमने यहाँ पर जाने की कोशिश करी, ठीक है ना। ये आप पूरा मैप को यहाँ पे स्टडी कर पाओगे, बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाता है। तो ऑपरेशन मेघदूत यहाँ पे हमारी इंडियन आर्मी के द्वारा लॉन्च किया गया ताकि जो स्ट्रेटेजिक हाइट्स है सियाचिन की, इसके ऊपर हम अपना कंट्रोल यहाँ पे एस्टेब्लिश कर पाएं। तो जिसके लिए ऑपरेशन मेघदूत को लॉन्च किया गया। काफी एक मुश्किल ऑपरेशन था क्योंकि देखो हमें लो से ऊपर की तरफ जाना था एंड ऊपर से बहुत हैवी जो कंडीशंस होती है वहाँ पे वेदर कंडीशंस, वो काफ़ी इश्यूज वहाँ पे क्रिएट करती हैं। तो इस ऑपरेशन के माध्यम से हमने इंडियन आर्मी सोल्जर्स को वहाँ पे एयरलिफ्ट किया। 1984 के अंदर ऑपरेशन स्टार्ट हुआ, पर इससे पहले भी हम लोग कुछ ना कुछ ऑपरेशंस यहाँ पे करने की कोशिश कर रहे थे। चेतक हेलीकॉप्टर्स हो गया, 1978 से ही हम यहाँ पे लैंड कराने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है। तो 300 के करीब के यहाँ पे ट्रूप्स को यहाँ पे पोजीशन किया गया एंड ये जो स्ट्रेटेजिक लोकेशंस थी इसको यहाँ पे हमने यहाँ पे इंश्योर कर लिया कि हमें हमारे कंट्रोल के अंदर ही रहे। तो डेफिनेटली धीरे धीरे क्योंकि हम ऊपर टॉप से थे यहाँ पे हम पहुंच चुके थे। तो इससे कहीं ना कहीं शक्सगाम वैली वाले एरिया के ऊपर भी नजर रखी जा सकती है। एंड पाकिस्तान और चाइना के बीच में जो एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन का उनके पास जा सकता था, हमने उसके ऊपर डेफिनेटली अपना कंट्रोल इस्टेब्लिश कर लिया, राइट। एंड इंडियन एयरफोर्स का भी डेफिनेटली इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा। डिफरेंट डिफरेंट फ्लायर फाइटर एयरक्राफ्ट जैसे हंटर हो गया, मिग 23 हो गया, मिग 29 हो गया, इनका भी यहाँ पे यूज़ किया गया। और भी बहुत सारी चीज़ें यूज़ करेंगी, जैसे आपका फाइटर स्वीप्स हो गया, सिमुलेटेड स्ट्राइक्स हो गया, तो उसके बेसिस के ऊपर हमारा कंट्रोल धीरे धीरे यहाँ पे और इंक्रीज होता रहा है। 2009 के अंदर भी चीतल हेलीकॉप्टर्स को यहाँ पे इंडक्ट किया गया। 2013 के अंदर जो लॉकहीड मार्टिन है हमारा, उसको यहाँ पे कैपेबिलिटीज को शोकेस यहाँ पे किया गया दौलत बेग ओल्डी के ऊपर। दौलत बेग ओल्डी दुनिया की हाईएस्ट एयर स्ट्रिप हमें देखने को मिल जाती है near the line of actual control in Ladakh. साथ साथ बात करें सियाचिन ग्लेशियर की, तो ये वर्ल्ड की हाईएस्ट बैटलफील्ड देखने को मिलती है। एंड जैसा मैंने आपको लोकेशन बताई, यहाँ पे N J nine eight four two से लेकर आपके ये पूरा ये जो रीजन आपको देखने को मिलता है। तो 75 किलोमीटर लॉन्ग आपको सियाचिन ग्लेशियर नुब्रा वैली के नॉर्थ में देखने को मिलता है। एंड अगर हम बात करें, this is the largest glacier outside the polar and sub polar region. Next हमारा बिल्कुल एक छोटा सा टॉपिक है आईएमडी के रिगार्डिंग। देखो आईएमडी ने ये बात बोली है कि अगले जो जून से सितंबर का जो हमारे पीरियड है, इसके अंदर जो बारिश रहेगी वो अच्छी खासी देखने को मिल जाएगी, यानी कि six percent more than these months. ये आईएमडी का यहाँ पे प्रेडिक्शन है। और आप जानते हो इसका कारण क्या है? इसका कारण है हमारे जो साउथ वेस्ट मानसून हमें देखने को मिलते हैं। देखो इंडिया में बारिश के दो कारण होते हैं, एक होता है मेजरली साउथ वेस्ट मानसून, हालांकि और भी होते हैं बट मेजरली मतलब दो, साउथ वेस्ट मानसून और दूसरा होता है हमारा जो north east monsoon during the winter समय के ऊपर देखने को मिलती है। पर मेजॉरिटी ऑफ इंडिया को जो बारिश आती है ना, वो साउथ वेस्ट मानसून के थ्रू ही मिलती है। नॉर्थ ईस्ट मानसून से तो आपका तमिलनाडु हो गया, कुछ और रीजन्स हो गया यहाँ पे, वहां पर होती है, but most important is the south west monsoon. तो मानसून का वर्ड ही कहीं ना कहीं कहाँ से बना है, सीजनल रिवर्सल ऑफ विंड्स की वजह से, सीजनल चेंज इन डायरेक्शन जो हमें देखने को मिलती है। तो इंडिया को समर्स के समय साउथ वेस्ट मानसून से, यहाँ पे एक्चुअल में क्या होता है, इसके पीछे अलग अलग कारण आपको देखने को मिलते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल जब हम बात करते हैं ना मानसून की, तो आप जानते होंगे यहाँ पर आपको तिब्बत होता है। तिब्बत की जब इंटेंस हीटिंग होती है उसकी वजह से कहीं ना कहीं क्या होता है, एक लो प्रेशर फॉर्मेशन हमें तिब्बतन प्लेटू के ऊपर देखने को मिलता है। साथ साथ यहाँ पे आपको माडागास्कर के पास में मैस्क्रीन हाई आपको देखने को मिल जाएगा। तो जो हाई प्रेशर सेल यहाँ पे बना साउथ ऑफ इंडियन ओशन की तरफ, उसकी वजह से कहीं ना कहीं मानसून के आने में काफी फायदा मिलता है। उसके अलावा सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम का होना, अफ्रीकन ईस्टर्ली जेट हो गया, या फिर लो प्रेशर सिस्टम डेवलप होना, I T C Z inter tropical convergence zones का प्रेजेंस होना, ये सारे कुछ ना कुछ फैक्टर बनते हैं जो कि मानसून के आउटसेट के लिए रिस्पॉन्सिबल रहते हैं। तो दोस्तों ये थे कुछ आज के टॉपिक जो आज हमें डिस्कस करने थे। इसी डिस्कशन के बेस के ऊपर कुछ मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, जिनका मुझे आप नीचे कमेंट में आंसर बताओगे कि आपके हिसाब से इनमें से कौन सा ट्रू है एंड कौन सा फॉल्स है। कल मैंने आपको जो होमवर्क दिया था उसका आंसर डिस्कस कर लेते हैं। जब हम बात करते हैं मारपोल कन्वेंशन की, तो डेफिनेटली इंडिया इसका मेंबर है।
सेकंड स्टेटमेंट की बात करें बाबा साहेब अंबेडकर जी के बारे में, तो देखो स्टीयरिंग कमेटी के जो चेयरमैन थे ना वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे, ना कि बाबा साहेब अंबेडकर जी। तो सेकंड स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट हो जाएगा। एनजीटी बिल्कुल नेचुरल जस्टिस के प्रिंसिपल से ही गाइडेड है, तो थर्ड बिल्कुल आपका करेक्ट है। इसके साथ ही आज के दो होमवर्क जो आपको रहेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एक 2018 का रहेगा, कोरल्स के बारे में आज डिस्कस भी किया हमने इसके बारे में, तो थोड़ा आप आंसर इसका डेफिनेटली इसके आंसर तक पहुंच सकते हो। दूसरा आपका होमवर्क रहेगा with regards to CPI WPI, इनमें फर्क क्या होता है, ये इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन मैं आपको ये होमवर्क के लिए दे रहा हूँ। कल आपको एक और होमवर्क दिया था मैंने पॉलिटी का, जहां पर अटॉर्नी जनरल और सोलिसिटर जनरल के बारे में बात हो रही थी। देखो यहाँ पर जो पहली बात कह रहा है कि ये दोनों आपके meetings of parliament of India इनके अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, क्या ये बात ठीक है? देखो समझो इस बात को, जो अटॉर्नी जनरल होते हैं ना वो तो पार्लियामेंट के अंदर बोल भी सकते हैं, आपकी प्रोसीडिंग्स के अंदर पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं, जो भी ज्वाइंट सीटिंग्स होती हैं उनके अंदर भी। पर ध्यान रखना अटॉर्नी जनरल के पास ना वोटिंग की पावर नहीं होती, ठीक है। ऑन द अदर हैंड जब मैं बात करता हूँ सोलिसिटर जनरल की या फिर आपके एडिशनल सोलिसिटर जनरल की, इनके पास ये सब पावर्स है ही नहीं। तो यहाँ पर जो बात करी ना कि सोलिसिटर जनरल भी ऐसे होते हैं, नहीं, अटॉर्नी जनरल के पास पावर्स हैं पर सोलिसिटर जनरल के पास ये कोई ऐसी पावर नहीं देखने को मिलती। सेकंड कह रहा है कि हमारे संविधान के हिसाब से अटॉर्नी जनरल जो होते हैं वो रेजिग्नेशन सबमिट करते हैं जब गवर्नमेंट जिसने अपॉइंट किया वो रिजाइन कर दे। देखो पहली बात तो ये समझो, अटॉर्नी जनरल जी के बारे में ना कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर उनकी टर्म वगैरह क्या होनी चाहिए ये कुछ नहीं बता रखा, ना ही उनको कैसे रिमूव करना है ये भी नहीं बता रखा। तो होता क्या है ना, अटॉर्नी जनरल प्रेसिडेंट के प्लेजर के ऊपर ऑफिस को होल्ड करते हैं and at the same time एक कन्वेंशन ही बन चुका है कि जब सरकार हटेगी तो साथ साथ अटॉर्नी जनरल भी अपना रिजाइन दे देंगे। पर ऐसा संविधान के अंदर लिखा है नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ये जो पहली लाइन है ना according to constitution of India, नहीं, इस वजह से स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। It is as per a convention. तो दोनों की दोनों स्टेटमेंट आपकी गलत है। यहाँ पे option number D neither one not two इसका आंसर बन जाएगा। दूसरा होमवर्क आपको दिया था महात्मा गांधी जी के बारे में, ये तो आपको पता ही होगा, कल मैंने डिस्कस भी किया था। इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, जब रामसे मैकडोनल्ड ने कम्युनल अवार्ड को अनाउंस किया। उसके बाद यहाँ पे यरवड़ा जेल के अंदर पूना मतलब फास्ट फास्ट एंड डेथ होता है, फिर बाद में पूना पैक्ट होता है between doctor B R Ambedkar ji and Mahatma Gandhi ji. तो ये था आज का डिस्कशन। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल PW only official जाके इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, अपनी प्रेपरेशन को आप भी बेहतर बना सकते हो। Thank you very much for the discussion.